जी हाँ, टाइगर का खुमार अभी उतरा भी नहीं है और आपको जल्द ही सुनाई देने वाली है अनाउंसमेंट, वो भी salman khan की नेक्स्ट बिगेस्ट Action Film की। जी हाँ, मैं आप लोगों को बता दूं, फिल्म का नाम प्रोबेबली the bull होने वाला है। जहां तक बात की जाए, देखिए कंफर्मेशन के साथ नहीं है क्योंकि अभी तक भी सोर्सेस से ये पता नहीं चला कि Dharma प्रोडक्शन की इस एक्शन एंटरटेनर में फिल्म का आखिर नाम होने क्या वाला है, बिल्कुल भी कुछ रिवील नहीं हुआ है। और फिल्म के अनाउंसमेंट बिल्कुल दरवाजे पर है, बिल्कुल दस्तक दे रही है, थिएटर से उतरेगी भी नहीं tiger 3, उसका खुमार चढ़ा ही रहेगा। ऐसे में इतनी ज़बरदस्त Action Film tiger 3 के तुरंत दौरान ही, आप ये कह सकते हैं बाद में भी नहीं, दौरान ही आपको सुनने को मिलने वाली है अनाउंसमेंट। अर्ली दिसंबर में जो है आपको फिल्म के अनाउंसमेंट सुनने को मिल जाएगी ऑफिशियली बिल्कुल। अब वो ये देखने वाली बात होगी कि वीडियो के तरह द्वारा एक बार अनाउंसमेंट किया जाता है, जैसे आजकल लेटेस्टली करने जाने लगा है बॉलीवुड फिल्मों में भी, और वीडियो के द्वारा अनाउंसमेंट वैसा देखने को मिलता है, या प्रॉपर एक पोस्टर के साथ, या एक जिसमें हमें salman khan का लुक दिखाया जाए या ऐसा कुछ रिवील किया जाए, ये देखने वाली बात होगी। प्रोबेबली चांसेस जो है वो अनाउंसमेंट वीडियो के ही है। और जहां तक ये है, मैं आपको बता दूं, फिल्म का शूट भी जो है दिसंबर से ही शुरू हो रहा है। दिसंबर में फिल्म का फर्स्ट शेड्यूल लगने वाला है। अगर आप लोग मेरे रेगुलर वीडियोस देखते रहते तो मैं फिल्म का पूरा शेड्यूल क्या था ये मैं अपने काफ़ी पुरानी वीडियोस में कुछ महीने पहले ही आप लोगों को बता चुका हूँ। तकरीबन शायद मैंने 2 या 2.5 महीने पहले ये बात बताई थी कि पूरा शेड्यूल क्या है। उस शेड्यूल का फर्स्ट जो है हमको जो है दिसंबर में देखने को मिलने वाला है शेड्यूल। बाकी और भी क्या शेड्यूल होगा पूरा का पूरा उस बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। लेकिन अभी यहाँ जो हम बात कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि यहाँ हमको मिलने वाला है अनाउंसमेंट वीडियो, जल्दी मजा आने वाला है, तैयारी कर लीजिए। प्रोबेबली the bull नाम हो सकता है फिल्म का, क्योंकि काफी ज्यादा इंतजार किया जा रहा है, कुछ भी नाम को लेकर क्लियर नहीं है। हम सभी जानते हैं कि पैरामिलिट्री ऑफिसर का कैरेक्टर निभाएंगे इसमें salman khan, और काफी जबरदस्त एक्शन और ओवर द टॉप फिल्म न होते हुए यहाँ पर चांसेस है Vishnu Vardhan के इस डायरेक्टोरियल फिल्म के अंदर यहाँ पे आपको काफ़ी रियलिस्टिक कहानी देखने को मिलने वाली है। हम उस बारे में भी बात कर चुके हैं, कहाँ पर बेस्ड है, क्या है, किस प्रकार की फिल्म होने वाली है। थोड़ी सी पीछे जाएगी समय में, और अभी के दौरान की नहीं, थोड़ी सी पीछे वक्त में जाकर थोड़ा हमको रियलिस्टिक एक वॉर से रिलेटेड कनेक्ट होती हुई ये कहानी देखने को मिलेगी salman khan के लीड में। बहुत मज़ा आने वाला है, ये बिगेस्ट फिल्म होने वाली है और काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं। फिल्म का अभी तक नाम भी नहीं आया, कोई अनाउंसमेंट वीडियो नहीं है, कौन लीड एक्ट्रेस होने वाली कुछ नहीं पता, लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं इस फिल्म को लेकर, काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार है मुझे Vishnu Vardhan की इस डायरेक्टोरियल फिल्म में। मज़ा आने वाला है, तैयारी कर लो, अनाउंसमेंट जल्दी देखने को मिलने वाली है।